आज मैं आपके साथ एक ऐसे पास्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे बनाने के लिए आपको किसी भी तरह के फैंसी सॉसेस, मसाला या चीज़ वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बस घर के ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ आप बहुत आसानी से ये रिच creamy pasta बना के तैयार कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले मैंने पानी बॉईल करने के लिए रखा हुआ था, इसमें नमक ऐड कर दिया है टेस्ट के हिसाब से। और फिर ऐड करेंगे 2 कप भर के पास्ता। आप किसी भी वैरायटी का पास्ता ले सकते हैं। ये लगभग 200 ग्राम्स मैंने पास्ता लिया हुआ है। इसे 5 से 6 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम बॉईल करेंगे, जिससे कि पास्ता का कलर भी चेंज हो जाए और साथ ही में ये अंदर तक अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए, यहाँ इसे बॉईल होते हुए 5 से 6 मिनट हो चुके हैं। पास्ते का कलर भी चेंज हो गया है और ये अंदर से अच्छे से सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो चलिए अब इसे स्ट्रेन कर लेते हैं। इसका सारा पानी हटा देंगे और पास्ता को सेपरेट कर लेंगे। और फिर एक बार इसे नल के पानी में वॉश कर लीजिए, जिससे कि इसका कुकिंग प्रोसेस स्टॉप हो जाए और ये ओवर कुक ना हो। और फिर लेनी है हमने एक प्याज। प्याज के दोनों एंड्स को निकाल कर इसमें बीच बीच में इस तरह के हम कट्स लगा लेंगे। छिलका वगैरह कुछ भी निकालने की ज़रूरत नहीं है। और फिर गैस पर एक इस तरह की जाली रख देंगे और उस पर प्याज को डायरेक्टली रखना है। 2 टमाटर भी मैं ले रही हूँ, साथ ही में लहसुन की कलियाँ भी ले रहे हैं। और अगर आप थोड़ा स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप 1 से 2 हरी मिर्च भी ले सकते हैं। और 5 से 6 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर प्याज टमाटर को पलटते हुए अच्छे से रोस्ट करना है। जब आप इस तरह से ये सॉस बना के तैयार करेंगे ना, तो सॉस में एक बहुत ही स्मोकी सा और तंदूर वाला आपको फ्लेवर मिल जाता है। तो जब तक ये पूरी तरह से इस तरह से डार्क ब्लैक से नहीं हो जाते हैं ना, तब तक हम इसे पलटते हुए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और रोस्ट होने के बाद प्याज, टमाटर, लहसुन सभी चीज़ें अंदर से बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाती हैं, बिल्कुल मैश होने जैसी हो जाती है। और इसमें एक बहुत ही डिफरेंट सा फ्लेवर भी आ जाता है। तो देखिए, ये अच्छे से डार्क हो गए हैं, इन पे स्पॉट्स आ गए हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। और फिर ये जो लहसुन है ना, इसे भी हम इसका छिलका निकाल कर हटा देंगे। साथ ही में प्याज का भी छिलका हमने निकाल लिया है और इसे रफली इस तरह से चॉप कर लेंगे। फिर ये सारी ही चीज़ों को ग्राइंडिंग जार में ऐड करके हमें इसको बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेना है, यानी कि इसके एक प्योरे की तरह हमने तैयार करनी है। साथ ही में 1 चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि इसमें एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा और बहुत अच्छा सा कलर भी आता है। नेक्स्ट एक कढ़ाई में 2 चम्मच मैंने तेल ऐड किया है। साथ ही में इसमें ऐड कर लेना है 250 ग्राम्स चिकन, जिसे मैंने छोटे छोटे से पीसेस में कट करके लिया हुआ है। हाई फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए इसे पकाना है। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। और फिर इसे हम 3 से 4 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। जब तक इसका पानी पूरी तरह से ड्राई नहीं हो जाता है तब तक हम इसे पका लेंगे।
तो क्योंकि यहाँ चिकन को हमने बहुत बारीक बारीक से पीसेस में कट किया हुआ है तो ये बहुत जल्दी से कुक हो जाते हैं, पूरी तरह से गल जाते हैं। तो देखिए चिकन हमारा यहाँ रेडी हो गया है ऑलमोस्ट, इसका पानी ड्राई हो गया है। और जैसे ही पानी ड्राई हो जाता है इसमें हमने कुछ वेजेस ऐड कर लेनी है, जिसमें मैंने शिमला मिर्च और गाजरों को लंबा लंबा से कट करके लिया हुआ है। तो वेजिटेबल्स यहाँ आप अपने चॉइस की ऐड कर सकते हैं, जैसे आप इसमें ब्रोकली, कॉर्न्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, बेबी कॉर्न्स ऐड कर लीजिए। और अगर आप चिकन भी नहीं पसंद करते हैं या चिकन अवेलेबल ना हो तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं, सिर्फ वेजेस से बना के तैयार कर सकते हैं। इसे 2 मिनट के लिए मैंने हाई फ्लेम पर फ्राई किया है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा इसमें क्रंच मेंटेन रहना चाहिए। इसे निकाल लिया है साइड में और फिर पैन में मैंने 1 चम्मच तेल ऐड किया है, या फिर आप 1 चम्मच बटर ऐड कर लीजिए। और इसमें लगभग 1.5 से 2 चम्मच मैदा ऐड किया है। मैदे को 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि इसमें किसी भी तरह से कच्चापन वगैरह ना रह जाए। अच्छे से रोस्ट करने के बाद मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध ऐड करेंगे जिससे कि इसमें लम्स वगैरह ना बने। हमें बिल्कुल क्रीमी सा लम्प फ्री ये मिक्सचर चाहिए। तो जब आप वाइट सॉस पास्ता बनाते हैं उसके लिए जिस तरह से आप सॉस बनाकर तैयार करते हैं, ठीक उसी तरह से हमने ये वाइट सॉस बनाकर तैयार करना है। तो टोटल मैंने यहाँ 1.5 कप दूध यूज़ किया हुआ है। किसी भी ब्रांड का दूध ले लीजिए आप, बस नॉर्मल टेम्परेचर का दूध ऐड कीजिए। तो देखिए ये बिल्कुल क्रीमी सा बनके हमारा सॉस तैयार हो गया है। और फिर इसमें हम ऐड कर लेंगे ये प्यूरी जो हमने तैयार की थी, जो स्मोकी और तंदूर फ्लेवर वाली हमारी सॉस थी। इसे हम इस वाइट सॉस में ऐड करेंगे और फिर बहुत अच्छे से स्टर कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है, बहुत ही क्रीमी सा हमारा ये सॉस बनके तैयार हुआ है। और जैसे इसमें एक उबाल आ जाता है फिर हम इसमें नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, साथ ही में आधा चम्मच इसमें ऑरिगेनो भी ऐड करेंगे। तो जब आप ये पाउडर्ड मसाले पास्ता में ऐड करते हैं ना, इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, ज़रूर से ऐड कीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक बार फिर हमने फ्लेम को हाई किया है ताकि सॉसेस में एक अच्छा सा उबाल आ जाए। और जैसे इसमें दोबारा एक और उबाल आ जाता है फिर हमने सारा ही पास्ता इसमें ऐड कर लेना है। तो पास्ता इस स्टेज पर काफ़ी ड्राई सा है, लेकिन जब आप इसे सॉस में ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखिए बहुत ही रिच और क्रीमी सा बन जाएगा। सॉसेस के साथ अच्छे से इसे टॉस कर लीजिए। तो देखिए हमने पास्ता को बहुत अच्छे से सॉसेस के साथ मिक्स कर लिया है और इसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे जो वेजिस और चिकन हमने फ्राई करके रखा हुआ है वो सारी ही चीज़ इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो सिंपली इसे वेजिटेबल्स के साथ भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगता है ये पास्ता खाने में, स्पेशली बच्चों को ऐसी सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती है। तो आप भी इस पास्ता की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आपने देख ही लिया है हमने बहुत ही सिंपल घर के इंग्रेडिएंट्स के साथ इस पास्ता को बना के तैयार किया है।
कोई भी फैंसी सॉसेस वगैरह आपको मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ ये क्रीमी सा पास्ता आप घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने पास्ता को सर्व कर लिया है और लास्ट में थोड़ा सा और इसको सीजनिंग कर लेंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स के साथ। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। Till that time, bye bye and take care.